दस बार खरीग पर, दस बार विकरी पर टेक्स अब इसमें सरकार ने एक और बात कही ए, दो तरहे के टेक्स की उन्हों ने बात कही है, एक इंपुट टेक्स और एक आउटोंट टेक्स है, वो क्या होता है? एक लाग रुपए का आपने माल खरीदा, कलप नगरो, चार परसे तब भी आपको टैक्स बरना है लेकिन नेट टैक्स जो सरकार के पास जाएगा वो क्या विक्री के समय जो आपने टैक्स भरा और खरीद के समय जो टैक्स दिया है दोनों को घटाया जाएगा माइनस किया जाएगा जो आएगा हिस्सा वो नेट टेक्स है जो गवर्मेंट को जाएगा तो आउटपुट टेक्स माने बिक्री के समय दिया जाने वाला इंपुट टेक्स माने खरीद के समय दिया जाने वाला दोनों को घटा के आउटपुट टेक्स minus input tax वो जो है वो ने वैट है वो आपको सरकार के खजानी में भरना है तीसरी एक महत्वपूर बात जो इसमें समझने की है वैट में वो ये कि हमारे देश की सरकार में 550 वस्तूओं पर ये टेक्स लगाया है अभी ये साल अगले साल सरकार कह रही है कि दो हजार बस्तूओं पर और लगाएंगे चितमपरम का ये बयान है संसत में और दो हजार साथ में आठ हजार और बस्तूओं पर लगाएंगे माने दो हजार साथ तक हिंदुस्तान में साड़े दस हजार बस्तूओं पर बैट आ जाएगा कई व्यापारी महाराद जी आज मुझे ये कहते हैं राजवे हमको क्या हमारे याँ तो बैट नहीं है जैसे ये कपड़े का दंदा करने वाले लोग है न टेक्स्टाइडी वाले इस पर ये साल बैट नहीं है तो मैं कहते हूँ चिता मत करो छे महीने की देर है अभी अगला फाइनेशियल आ रहा है तो तुम्हारे उपर बैट आने लाए तो जो लोग आज ये उम्मीद में बैटे हुए हैं कि हमारी वस्तू जो हम बेच रहे हैं उस पर बैट नहीं है अगले साल ऐसी डाइयजार वस्तूओं पर कुल हो जाएगा और उसके अगले साल साड़े दसजार वस्तूओं पर हो जाएगा और साड़े दसजार वस्तूओं का जो उत्पादन हमारे देश में होता है उससे कितनी वस्तू जादा है कुल तो मात्र 45 वस्तु बचेंजी जिस पर बैट नहीं होगा बाकी सब बैट होगा जो कुछ भारत में बन रहा है उसमें मात्र 45 वस्तुएं है जिन पर टैक्स नहीं होगा बाकी सब पर तो अब हम ये समझ लें कि हम ऐसी कोई वस्तू बेच रहे हैं जिस पर इस साल बैट नहीं है अगले साल अच्छा एक लें जितना कुछ हम बैच रहे हैं अगर उस पर बैट नहीं है तो ये कल्पना मत करिये कि कमी नहीं होगा अगले साल से और दो साल के बाद लगवल दस साड़े दस हजार वस्तों पर वैट आ जाएगा एक कदम आगे चलू वैट के बारे में एक जो सबसे महतुपूर बात है हमारे देश की सरकार से जो हमें सुनने को मिल रही है बार बार हमको ये कहा जारा है रोज टीवी में जाहिरात आता है अख़वार में बड़े बड़े जाहिरात आते हैं रोज वित्यमंत्री का बयान आता है उसमें 8-10 महिती वो दे रहे हैं पहली महिती दे रहे हैं वैट आने के बाद भ्रष्टाचार कम हो जाएगा हाँ ट्रांस्परेंसी बढ़ेगी ब्रष्टाचार कम हो जाएगा दूसरी वो महिती दे रहे हैं कि दुनिया के 123 देशों में बैट है तो भारत में भी आएगा तो विदेश व्यापार में बहुत मदद मिलेगी तीसरी महिती वो दे रहे हैं कि इससे भारत के अधिकारियों की अधिकार शाही बिरोक्रेटिजम जिसको हम कहते हैं लाल फीता शाही अधिकार शाही वो बहुत कम हो जाएगी चौथी माहिती वो हम को दे रहे हैं कि भारत सरकार का tax collection का system बहुत असान हो जाएगा पाच्पी माहिती दे रहे हैं व्यापारीों को बहुत सुविधा और सभूलियत हो जाएगी चटी माहिती वो दे रहे हैं कि चुब की पूरा system self-assess सबसे पहले जब बैट आया हिंदुस्तान में आपको मालूम है, यही राजे में आया, याद है आप, 98 में, और परिणाम क्या हुआ, सरकार परिशान हो गयी, एक ही साल ने, और सरकार ने वापस किया उसको. क्यों नहीं लाया, आगें तक क्यों नहीं किया, क्योंकि बहुत तकलीफ हुआ. तकलीफ क्या हुआ जो अधिकारी वर्ग था उनका ये कहना था कि ये इतना complicated है कि इसको लगातार चलाई रखना मुश्किल है इससे अच्छा sales tax है तो महाराश राज्य ने सबसे पहले experiment किया और वापस लिया क्योंकि ये complicated बहुत है complications क्या है वो अभी आपको थोड़ी देर में दिखाई दे जाए दूसरी एक जानकारी आपको देदू हमारे भारत देश में हरियाना नाम का एक राज्य जिसके मुख्यमंतरी ओम प्रकाश चोटाला ने भारत के सबसे पहले राज्यों में इस्थान हासिल किया बैट लागू करने का ओम प्रकाश चोटाला ने पूरी ताकत से बैट लागू किया हर्याणा के व्यापारियों ने विद्योगपतियों ने ग्राहकों ने बहुत विरोध किया चोटाला ने किसी का नहीं सुना परिनाम क्या हुआ चोटाला भूरी तरह से चुनाओ हार गया और व्यापारियों विद्योगपति ग्राहकों ने कहा कि अगर ये नहीं सुनता है तो कान पुकड़के उतारते है अब चोटाला को पूछा जाता है कि आप चुनाओ हार गए क्यों? तो कहता है मैंने वेट लागू किया जबरजस्ती किया इसलिए चुनाओ हार गए मैं आपको एक और महेंत्य की बाता हूँ भारत के जितने मुख्यमंत्रियों ने वेट का समर्थन जिया या वेट लागू करने की बाद जोर शोर से कई वो सब चुनाओ हार महाराश्त के पड़ोस में एक राज्य है मधिप्रदेश मधिप्रदेश का मुख्यमंत्री दिग्विजैसे सबसे खराब वेट का कानून महारत जी उसी ने बना सबसे खराब और वो सबसे खराब क्या था थोड़ी देर में आपको बताऊंगा इस स्लाइड शो है उसने सबसे खराब वेट का कानून बनाया और सबसे बुरी तरह से चुनाव हारा दिग्विजैसे दूसरा मुख्यमंत्री हमारे भारत देश में चंद्रबाबु नाईडू आंद्रप्रदेश वो भी बुरी तरह से चुनाव हारा जो वेट का पूरा समल्धन करता था तीसरा मुख्यमंत्री SM Krishna करनाटक में वो चुनाव इतनी बुरी तरह से हारा कि उसकी अपनी पक्ष की सरकार नहीं बनी उसके सबसे खराब विरोधी पक्ष के साथ मिलकर सरकार बनानी पड़ी करनाटक में और SM Krishna को करनाटक छोड़के महराष्टाना पड़ा गवर्णर बन की राज्य ही चूट गया उसका वो है तो जितने मुख्यमंत्रियों ने बैट लाया सब बुरी तरह से चुनावारे कारण क्या है जनता ने पसंद नहीं किया जनता ने पसंद नहीं किया व्यापारियों ने पसंद नहीं किया उद्योग पतियों ने पसंद नहीं किया वैट को उसका कारण क्या है क्यों पसंद नहीं किया और क्यों आठ राज्यों में अभी तक विरोध हो रहा है और क्यों मेरे जैसा आत्मी इस वैट का विरोध कर रहा है उसके तीन चार मुख्य मुख्य कारण है जो मैं आपसे शेयर करना चालता हूँ सबसे बड़ा कारण सरकार कहती है जी दुनिया के 123 देश में वैठ है हम भारत में क्यों नहीं लाएं इसमें सरकार थोड़ा सच बोती है और बड़ा सच छुपा जाती है बड़ा सच क्या है दुनिया के जिन 123 देशों में वैठ है वहाँ पर दूसरा कोई भी indirect tax नहीं है कोई भी दूसरा अप्रत्यक्ष कर नहीं है और भारत देश में जहां वैठ आ रहा है वहाँ 14 तरह के indirect taxes है पंत्रवा indirect tax वैठ है यूरोप के देशों में सबसे पहले वैठ आया जर्मनी और लेटिन अमेरिका के देशों में सबसे पहले वैठ आया ब्राजील ब्राजील दुनिया का पहला देश है महाराजी जो वैठ लाया लेकिन बहुत मैं तुम हूँ है ब्राजील की सरकार ने सारे दूसरे indirect taxes खतम किये उसके बाद वैठ लाया और 20 साल 20 साल महाराजी ब्राजील की सरकार ने बहस किया वैठ पर संसत के अंदर संसत के बाहर 20 साल के बाद जनता ने जो कुछ सुझाओ दिये व्यापारियों ने और उद्योगपतियों ने जैसा कहा वैसा वैठ आई तो ब्राजील ने 20 साल लगाया वैठ लाने के 1960 में उनके चर्चा शुरू हुई और 1980 में वैठ आई 20 साल लगा उनको अध्यान करने के इसी तरह जर्मनी में 12-13 साल बहस चली जर्मन संसत में उसके बाद बैठ है जितने भी देशों में बैठ है आपको दो बाते महत्यू की मैं बताना चाहता हूँ वहाँ कोई भी इंडारेक्ट टेक्स नहीं है सिर्फ बैठ है इंडारेक्ट टेक्स में और 23 देश तो ऐसे है महाराज जी जहाँ डारेक्ट टेक्स भी नहीं है सिर्फ एक ही टेक्स है बैठ जैसे सुटसर लेंड एक देश है वहाँ सिर्फ एक ही टेक्स है बैठ और वो इंडारेक्ट टेक्स है डारेक्ट टेक्स वहाँ कुछ भी नहीं है इंकम टेक्स नहीं है, कॉर्पोर्ट टेक्स नहीं लंक्समवर्ग एक दूसरा देश है जहां बैट है, बाकी दूसरा कोई टेक्स नहीं पनामा एक तीसरा देश है जहां बैट है, बाकी कोई टेक्स नहीं ऐसे 23 देश है दुनिया में जहां सिर्फ एक ही टैक्स है वैट बाकी दूसरा कोई टैक्स नहीं है 84 देश ऐसे हैं जहां पर दो ही टैक्स हैं एक वैट और एक इंकम टैक्स बाकी कोई टैक्स है अब भारत की बात करें बारत देश में 14 indirect taxes है एक direct tax है और उपर से बैट ये स्तिती हमारे देश तो आप कल्पना कर सकते हैं जिन देशों में सारे indirect taxes खतम किये और बैट लाया वो सफल होने वाले क्योंकि जंता को मज़ा आ गया साखे सारे के सारे इक डारेक्ट टेक्स चले गए बहुत मज़ा गया और डारेक्ट टेक्स भी चला गया और जादा मज़ा गया अब जिन देशों में महराजी डारेक्ट टेक्स नहीं है इंकम टेक्स भी नहीं है और वैट है उन देशों में वैट का रेट क्या है वैट की दर क्या है और कितनी वस्तुएं हैं जिन पर वैट है सुर्जर लेंड की बात करता हूँ सुर्जर लेंड दुनिया का सबसे ऐसा अधबुत देश है जहां वैट सिर्फ डेढ़ टका है 1.5 परसें और सभी वस्तुएं पर एक जैसा है 1.5 परसें माने सौ रुपए का माल बनाईए एक रुपए पचास पैसे टेक्स में दे दीजिए बात खतम हो गई और सिंगल पॉइंट है मारे जिए एक बार के उत्पाधन पर आप डेढ़ रुपए भर दीजिए सौ रुपए के माल बनाईए उसके बाद जिंद्गी वर के लिए बूल जाइए ना आपको बिल रखना है ना कैश मीमो रखना है ना बाउंचर रखना है ना पर्चेज रेजिस्टर ना सेल रेजिस्टर ना कोई डाकूमेंट आपने घुशित किया मैंने 100 रुपय का माल बनाया, 1.5 रुपय बर दिया, बात खतम हो गई, अब उस माल को आप पूरे यूरोप के किसी भी देश में बेचने के लिए भेज दीजे, कभी भी दूसरा टैक्स नहीं लगेगा। सिर्फ एक बैठ है, और वो भी डेड़ टका है, दूसरे कई देश में, वहाँ पर किसी में साड़े तीन टका, चार टका, छे तका, साड़े साथ तका, आठ तका, नौ टका, इसके आगे जाता नहीं है, कुछ सलेक्टिब वस्तुएं हैं, जिन पर सत्रे टका है, सलेक्टिब जिनकी संख्या 20-25 से जादा नहीं है, हजारों दूसरी वस्तुएं पर बहुत कम है, और बाकी दूसरा कोई टेक्स नहीं है, ये सबसे महत्व की बात है जानने की, हिंदुस्तान में जो सबसे खराब बात हो रही है वैट में, वो ये, कि दूसरे धेर सारे टेक्सों के केंद्र की सरकार लेगा, सेन्गेट और स्टेेट वैट में फरक्या होता है, अगर आप सेन्गेट बरते हैं, तो अपने वाल ऑई को उस देश के किसी भी राज्यके किसी भी गाउन में कभी भी ले जाकर बेचिए कोई प्रॉब्लम ही, लेकिन सेन्टेट वैट होने से प् business बहुत सरल हो जाता है तो दुनिया के सभी देशों में जहां वैट है वो send वैट है, state वैट नहीं तीसरी एक और महत्व की बार जहां भी देशों ने वैट लाया दुनिया के हर एक देश में दो नियम बना दिये उनों बहुत important है नियम क्या बना दिया कि सरकार जो tax ले रही है वो tax की मालिक नहीं है जो revenue collection हो रहा है tax के माध्यम से सरकार उसकी मालिक नहीं है custodian यह rule है सरकार जितना tax सिकठा करेगी उसकी वो मिलकियत नहीं है, संबत्ति सरकार की नहीं सरकार उसकी रक्षा करने के लिए गठित की गई है जैसे ट्रस्टी होते हैं ट्रस्टी ट्रस्टी ट्रस्ट की संपत्ती के मालिक नहीं होते हैं सुरक्षा करने के लिए हैं वैसे ही सरकार सभी देशों में सुरक्षा करने के लिए हैं मालिक नहीं है मालिक तो वो है जो टेक्स दे रहा है तो वहाँ नियम क्या बना जब सरकार कस्टोडियन हो गई और टेक्स पेर मालिक है तो मालिक को जबी भी जरूरत होगी तो पूरा टेक्स वापस होगा ये नियम है सबी यूरोप के दिशों लैटेन अमेरिका में भी अब जरूरत कैसे होगी मैं आपको दो उधारण देता हूँ मालिज़े आप फ्रांस में बिस्निस करते हैं और आपको 20 साल हो गया आप 20 साल से फ्रांस में वैट भर रहे हैं इमानदारी से टेक्स में 21 साल में एक दिन आपको लगा कि ये फ्रांस अच्छा देश नहीं इससे ज़्यादा अच्छा देश जर्वनी है और आप अपना सारा बिस्निस जर्वनी शिफ्ट करना चाहते हैं जिस दिन आप सरकार को कहेंगे कि मैं फ्रांस छोड़के अप जर्वनी में सेट्ल होना चाहता हूँ और मेरा बिस्निस पूरा मैं जर्वनी ले जाना चाहता हूँ उसी दिन आपका 20 साल का एक एक पाई जो आपने पे किया है वो आपको वापस मिलेगा उसी दिन और सरकार आपको एक धन्यवाद पत्र देगी भाई बहुत धन्यवाद आपने 20 साल तक हमको टैक्स बढ़ा हमने आपके टैक्स का देश के विकास में इस्तेमाल किया हमें दुख है कि आप हमारा देश छोड़कर जा रहे है इसलिए ये टैक्स का पैसा आप अपने साथ लेके जाएए क्योंकि हम इसे नहीं रख सकते हम इसके मालिक नहीं है मालिक तो आप आप फ्रांस चोड़के जर्मनी जाएए जर्मनी चोड़के बेलजियम चोड़के डेनमार्क चोड़के किसी और तीसरे देश में चले जाएए टोटल जो बैट आपने पे किया है फिर बीस साल बाद आपका दिल उप जाए वो देश को छोड़कर और किसी में चले जाएए वापस मिल जाएगा इस तरह का नियम है सभी देशों में और एक नियम है माल लीजिए आपके धंडे को कोई चोट पाई गए चोट आगई कैसे फ्रांस में आप दंडा करते हैं और भुकम पा गया धरती कम पाया दुकान आपकी तूट गई फैक्टरी डूप गई बूचा दाया धरती कम पो गया आग लग गई कुछ हो गया फैक्टरी बन दुकान बन सब दंडा बन वो दिन आपको आपका पूरा टेक्स वापस मिलेगा ताकि आप नया धंदा शुरू कर सकें और नया धंदा शुरू करने में तीन साल तक सरकार आपसे टेक्स नहीं लेगी तीन साल बाद आपसे फिर टेक्स लिया जाएगा ये दो नियम है भारत में ऐसा कोई नियम नहीं है और अगले 500 साल बनेगा उसकी कोई कलपना में यहां तो क्या जितना मिले खीचे जाओ, लेते जाओ, खीचते जाओ, लेते जाओ, अपनी जेप में रखते जाओ, वापस देने का तो प्रश्नी ही भारत में नहीं तो जहां वैट है, वहां के तीन नियम महत्व के हैं, एक तो सिंगल पॉइंट वैट है, दूसरा टैक्स की दर बहुत कम है, और सेंट वैट है, सेंट्रल वैट है, और रिफंडेबुल है, और टोटल इंडारेक्ट टैक्स खतम करके लाया हुआ, और एक इंट्रेस्टिंग जितने यूरोप के देशों में वैट है, वहाँ पर वैट लेने वाला जो अधिकारी होता है, उसके पास कोई judicial rights नहीं होते हैं, जुडिशिल राइट का मतलब क्या मैं आपको समझाता हूँ जुडिशिल राइट का मतलब है आपको जेल बेज देने का अधिकार जुडिशिल राइट है आपकी संपत्ती जब्त करके बाजार में बेच देने का अधिकार जुडिशिल राइट है आपके बीवी बच्चों को जहीं भेजने निकने का अधिकार जुडिशल राइट है ये किसी भी अधिकारी को नहीं होता यूरोप के किसी भी देश में और लेटिन अमेरिका के किसी देश में उनको अधिकार नहीं है जुडिशल राइट्स नहीं है उनको सिर्फ ड्यूटीज है, राइट्स नहीं, करतम पे हैं, राइट्स तो टैक्स पेर को है, करतम भी तो टैक्स लेने वाले को है, कलेक्टर को है, और ज्यादातर देशों में जब वेट का कमिशनर या वेट ऑफीसर किसी व्यापारी को फोन करता है, तो एक या दो है मालों आपने टेक्स बहा और गलती से ज़्यादा दे दिया है तब वो बैट कमिशनर आपको फोन करेगा सर आपका मेंने रिटर्ण देखा है आपने तो गलती से ज़्यादा टेक्स पर दिया है आप मुझे टाइम दीजिए मैं आपका वापस पैसा देने आना चाहता हूँ आप बुले के सेटर्डे को आना सेटर्डे जो हो वीक लिए ओफ है संडे ओफ है संडे आना तो आएगा और आपके हाथ में पैकेट दे के जाएगा वो 10,000 यूरो डॉलर का हो सकता 50,000 यूरो के जिन लोगों से मैं बात करता हूँ मैं कहता हूँ वेड कमिशनर का फोन आए तो कहते है राजी बहल दिवाली होती है उसने जिस दिन फोन आए दिवाली पक्का है कि हमको 10-20,000 डॉलर देने आ रहा है पक्की बात है अदर्वाइस वो फोन करेगा नहीं आप एक तो ये कंडिशन पर वो फोन करता है दूसरा कि आपने मान लीजे टेक्स भरा है और आपके चार्टेड इकाउंटेंट से कोई बड़ी भारी गलती हो गई है आपको फोन करेगा और आपको अगर सुविधा है वो पूछेगा आपको सुविधा है तो आप मेरे ऑफिस में आ सकते हैं आपको नहीं बिल पास का इमाइए आपके आने का, ठीक है, मैं आता हूं आपके पास ओदेखेंगा। यह तो होता है वहां का Vet Commissioner. और योुरोप ने कोयी भी देशका Vet Commissioner टैक्सपेर को तो सर करके बात करता है, Sir सर सर ओके sir, right sir, very good sir, fine sir,roat ф Tiffany esteem यह बात करता है बारत का बारत का वेड कमिशनर आपका सर तोड के बात कर वो तो पुदे कर सकर के बात कर थे बारत का वेड कमिशनर तो आप जाओगे तो कमरे में कुरसी नहीं रखेगा कहेगा बार खड़े रो और खुद बैड़ा बैड़ा चाहे पीता रहे कहेगा फुरसत नहीं इकला ओपर सो आउनर सो तो tendency में बहुत फरक है और इससे भी ज़्यादा interesting बात है जो बहुत भेतु की है फिर मैं आता हुद्मू की विशे पर दुनिया के किसी भी देश के वेट कमिशनर को पगार नहीं होती है salary नहीं मिलती है उसको commission मिलता है जितना वो tax लेगा उसका commission fix होता है और हर देश में अलग अलग है कोई देश में 0.5 टका बने आपने जो total tax एकटा किया उसका 0.5% आपका commission आपने जो टेक्स से कठ्था किया उसका एक टका कमीशन एक टका से कहीं जादा नहीं है और 0.25% से कहीं कम नहीं तो 0.25% से लेकर 1% के बीच में कमीशन फिक्स होता है किसी को सेलरी नहीं है कमीशन और एक मज़े की बार किसी भी वैट कमिशनर को यूरोप के किसी भी देश में सरकार का घर नहीं मिलता रहने के किराई के घर में रहना पूरता सरकार का टेलीफोन नहीं मिलता सरकार का मोबाई फोन नहीं मिलता सरकार की कार नहीं मिलती सरकार के फोकट के टिकेट नहीं मिलते हवाई जाज में आने जाने के लिए बीबी बच्चों को तो कभी कोई सुविदा नहीं मिलती जो करना है अपने पैसे से करना है सरकार की तरफ से कोई सुविदा नहीं आपको जो कमिशन मिल रहा है उसी से आपको अपनी जिन्दगी चलानी है बाकी आगे कोई बात नहीं है भारत देश में इसका ठीक उल्टा होता है वेट कमिशनर को पगार तो है और उसको धेर सारे पगार के साथ हाउस टेक्स अलग मिलता है हाउस रेंट अलग मिलता है उसके बीवी बच्चे बीमार हो जाते हैं उसके लिए पैसा अलग मिलता है फोकट की बिजली जलाने के लिए फोकट का डीजल पेट्रोल फोकने के लिए अलग से मिलता है बीवी बच्चों को हर साल गुमाने के लिए हिल स्टेशन पर जाए अलग पैसा मिलता है और उसके मम्मी पपा भी बीमार पड़ जाए वेट कमिशनर के तो उनको खर्चा अलग मिलता है तो भारत का जो वेट कमिशनर है और यूरोप का वेट कमिशनर है जमीन आसमान करता है हमारे देश की सरकार मैं ये सारी माहिती छुपाई लोगों से और बोल दिया कि यूरोप के 123 देशों में वैट है तो भारत में भी आना चाहिए लेकिन ये नहीं बताया कि उन 123 देशों में किन आधार पर वैट है और हमारे याँ की नाधार पर आए सबसे खरब बात हमारे देश में जो हुई है वैट में कि धेर सारे दूसरे टेक्स भरते हुए आपको वैट देना है अब इसमें एक और महत्तु की बात में कहते हूं कि यह स्लाइट में शुरू करूंगा भारत देश के नाधरिप अगर नेट इंकम कर रहे है तो उनको टेक्स देना है इंकम टेक्स बात समझने आते हैं नेट इंकम और अगर आप ग्रॉस इंकम कर रहे हैं तो अब आपको टेक्स देना है वैट वैट जो है ना ग्रॉस इंकम पर लगने वाला टेक्स है ये बात सबसे महतु की है जिस पर मैं अब आपका ध्यान आकरशित करना चाहता हूँ और महाराजी से विशेश ने दिन करना चाहता हूँ ये सब को बता है आपकी gross income अब taxable हो गई net income पहले से taxable थी इसका माने आपकी total income taxable हो गई आप अपनी income छुपा नहीं सकते value-added tax लाने के पीछे हिंदुस्तान की सरकार की सबसे बड़ी साजिश है वो ये कि भारत के व्यापारी और उद्योपती वर्ग की सारी income सरकार की आखों के सामने रहे आप उसे छुपा नहीं सके अभी क्या होता था अभी जब आप sales tax देते थे तो उसमें gross income taxable नहीं थी net income taxable थी तो उसमें आप थोड़ी बहुत बचट कर सकते थे बचट करने को सरकार कहती है कर चोरी और मैं उसको कहता हूँ बचट सरकार उसको कर चोरी कहती है कि आप tax evasion कर रहे हैं और मैं मानता हूँ कि आप इस देश की domestic savings बढ़ा रहे हैं अगर आप tax नहीं भर रहे हैं तो आप इस देश की बचट बढ़ा रहे हैं सरकार कहती है कि कर चोरी कर रहे हैं मैं कहता हूँ कि आप tax savings करने से इस देश की बचट बढ़ाते हैं कैसे हिंदुस्तान के जो लोग tax में पैसे कटवती करते हैं या tax नहीं बढ़ते हैं या tax की चोरी करते हैं जो भी शब्द इस्तेमाल करें वही लोग सबसे ज़्यादा डोनेशन देते हैं महाराजी मेरे बहुत दोस्त है जो हर साल इंकम टैक्स की चोरी करते हैं उनके घर में चार-चार चार्टिड इकाउंटेंट हैं जिनको महीने का 50,000 रुमे का सेलरी देते हैं इंकम टैक्स नहीं जाना चोरी मैं उनको कहता हूँ भाई तुम इतना खर्चा चार्टिड इकाउंटेंट पर करते हैं और इतना दान में नहीं देते हैं रोज का एक लाग रुपए का दान दे सकते हैं इंकम टैक्स नहीं देते हैं रोज का दो लाग रुपए का दान दे सकते हैं वो मैंने दिन में डिवाइट कर दिया तो रोज का दो लाग, तीन लाग, चार लाग, पाँच लाग उपए तक डोनेट करने वाले लोग इंकम टेक्स नहीं भरते क्यों? मैंने एक दिन उनसे पूछा उसमें से कई लोग तो कुंबई में तब उन्होंने मुझे बहुत गंबीर बात किया और उस दिन से मैं उनको सलूट करता हूँ मैं उनको प्रणाम करता हूँ सरकार उनको टेक्स चोर कहती है, मैं उनको सलूट करता हूँ वो कहते है, राजी भाई, बारतिय संस्कृती में कुपात्रों को दान नहीं देते कुपात्र माने भारत की सरका उसको हम नहीं ले सकते आप दान में वागो तो घर भी खाली कर देगे आपको गोवशाला बनानी है हम देगे 10 पर आपको तालाब खोदना है हम देगे 20 पर आपको गरीब बेनों की शादी करनी है गरीब बेटियों की हम देंगे 50 पर कोई भी काम के लिए दरवाजा खुला है इंकम टैक्स नहीं देगे और उसमें से एक तो मेरे ऐसे अजीज मित्रा वो कहते हैं अगर कुपात्रों को दान दिया तो नरक में जाना पड़ता है हम नरक में नहीं जाना चाहिए अर्थार बात बिल्कुल सीधी सीधी है कि सरकार के टैक्स के पैसे को चोरी करके वो दान में देते हैं और इसका अर्थ क्या हुआ इसका अर्थ ये हुआ कि भारत देश में जो पैसा टेक्स से बचाया जाता है उसी से दान का काम चलता है इसका अर्थ यह हुआ कि जो पैसा टेक्स से बचता है वही मंदिरों में काम आता है वही समाज के काम में लगता है वो जीवदया के काम में लगे मंदिर के काम में लगे मट के काम में लगे किसी दूसरे सामजे काम में लगे ये वही पैसा है जो टेक्स से आपने बचा लिया अब सरकार क्या कह रही है कि आपके पास टेक्स से कोई पैसा बचने ना पाए वैट के नाम पर आपकी ग्रोस इंकम टेकसेबल कर दिया और net income taxable है income tax के नाम पर माने total income अब आपकी taxable है माने कोई भी पैसा अब आप बचा नहीं पाएं अर्थात अब आप पैसे का दान नहीं कर पाएं अर्थात पैसे का दान नहो तो मंदिर और मंदिर से जुड़ी हुई संस्थाइं ना चले अर्थात मंदिर और मंदिर से जुड़ी संस्थाइं ना चले तो धर्म का काम बंद हो अर्थात आप सब ईसाही बनने के लिए तयार जो यह है असली मकसद बैट का और मैं आपको दिखाऊंगा इस स्लाइड में भारत सरकार ने इतनी बड़ी साजिश किया है जिसकी कल्पना आप नहीं कर सकते यह बैट का ड्राफ्ट आया है आपको मैं एक जान का निधर यह बैट का ड्राफ्ट आया तो सबसे पहले ड्राफ्ट को बनने वाली जो कमेटि असीम दास मुक्ता मैंने पुक्रश्ण पूछा था इस ट्राफ्ट में एक बस्लाइड आपको दिखाऊंगा ये प्रोवीजन कैसे आए भारत जी इसमें एक स्लाइड है वो आपको तो शाहिद दिखाई नहीं देगी लेकिन हां वो स्लाइड यह है कि जितने इंटरनेशनल और्गनाइजेशन भारत में काम करते हैं वो सब टैक के कानून में इंटरनेशनल और्गनाइजेशन को वैट फ्री रखा है अभी इंटरनेशनल और्गनाइजेशन कौन है जितने भी चर्च और्गनाइजेशन हैं सभी इंटरनेशनल और्गनाइजेशन वो सभी वैट फ्री हैं और जितने हिंदु धरम के मठ बंदिर हैं वो सबी अब बैट में आ गए है और ये परिवर्दन किस दिन आया जिस दिन मनमोहन सिंग इस देश का प्रधानमंत्री बना उसी दिन ये प्रोवीजन डाला गया इसके पहले एक ड्राफ्ट बना था वो बनाया था अटल प्यारी वाज में एक सरकार चलती थी ना उसमें एक वि प्रधानमंत्री रहे यश्वन सिना उनके समय में जो ड्राफ्ट बनाया गया उसमें ये प्रोवीजन नहीं था आप ध्यान देना इंटरनेशनल और्कनाइजेशन को वैट से अलग रखना ये मनमोहन सिंग के प्रधानमंत्री बनने के बाद इसमें डाला गया मनमोहन सुनिया गांदी इस देश की प्रधानमंत्री है क्योंकि मनमोहन सिंग इस बात को दो बार अपके मुझ से कह चुका है कि मैं तो मैडम का प्रधानमंत्री हूँ वो पब्लिक मीटिंग में बोला है ऐसे नहीं बोला है एक बार पब्लिक मीटिंग में बोला है और एक बार प्रेस कॉन्फरेंस में बोला है जिस दिन बन्मोहन सिंग की पहली प्रेस कॉन्फरेंस होई थी दिल्ली में उसी दिन उसने कहा था धार आप भारत के प्रदान बंदुरीude पत्रकारों ने का आप भारत के प्रदान बंदुरी हैं यह दिया ऑर्थाथ जैसे मैडम कहेगी वैसे ही मैं करूंगा मैडम कौन है क्रिशियन लॉँगी की सरमुख्तियार सोरिया गान नि valor तो international organizations को bet free बनवा दिया एक provision डलवा दिया सारे church हिंदुस्तान में वो catholics हो या protestants हो सभी international organization में गिने जाते हैं मुंबई में जितने church चलते हैं सभी international है मुंबई तो छोड़ो गाओं के गरीब से गरीब गाओं का church international है क्योंकि उसका जो linkages है वो यहाँ नहीं है, वो बाहर है तो उन्होंने एक provision डाल दिया all international organizations are wet free अर्थार, सारी Christian संसाइं wet free हैं ठीक है? अब दूसरा Muslim organization बहुत सारे Muslim organization इंदुस्तान में हैं जो international organization क्योंकि वो जुड़े हुए हैं Gulf countries के साथ आपको मालू को है, बहुत सारी मस्जिद भारत में बनती हैं जिनके लिए पैसा आता है, तो वहाँ से आता है अरब देशों से आता है उनके पैसे से यहां की मस्जिद बनती है उनका affiliation वहाँ है तो जिनकों भी पैसा बाहर से आता है उनका affiliation वहाँ होता है, तो वह international हो जाते हैं। तो all international organizations are vats free, अर्थार मस्जिद और church vats free, अर्थार मस्जद और church की किसी भी activity पर कोई tax नहीं, अर्थार मस्जद और church की किसी भी activity पर सरकार की अधिकारी का कोई अंकुष नहीं। आपकी activity wear table है या नहीं है वो तो secondary है लेकिन आपके उपर सरकार का अंकुष है या नहीं वो primary है आपकी जो हिंदू organization है ये international नहीं है क्योंकि ये वो नहीं सकते हैं क्योंकि इनका affiliation भारत के बाहर कहीं नहीं हो सकता इनका सबका affiliation होगा वो भारत के अंदर होगा विद्वों में बहुत भी आते हैं जैन भी आते हैं और तेरा पंती और दूसरे सभी तरह के मत मतां करके लोग आते हैं सनातनी भी आते हैं गैर सनातनी भी आते हैं सब तरे के लोग, उनके जितने संगठन, संपृताय, संस्थाय, वो सभी वैट के अधीन आ गई एक और इससे भी जादा खतरनाक बात, सरकार ने ये तै कर दिया है कि अभी जो संस्थाय, प्रॉफिटेबल हैं, नौन प्रॉफिटेबल हैं, दोनों, ये सभी बिस्निस करती है, बिस्निस के डेफिनेशन में डाला है उसको अभी तक आप क्या करते हैं, आप अगर मंदिर चलाते हैं, मट चलाते हैं, तो आप सेवा करते हैं लेकिन सरकार में वो सेवा हटा दिया अब उसको बिजनिस में डाल दिया बिजनिस में दो क्लैसिफिकेशन किया है नॉन प्रॉफिटेबल बिजनिस और प्रॉफिटेबल बिजनिस अर्थार मंदिर मट सभी नॉन प्रॉफिटेबल बिजनिस में आते हैं और non profitable business भी वैट में आ गया है profitable business तो आई गया है non profitable business भी आ गया अब इतनी बाते ध्यान में रखकर अब आप जरा देखिए ये slides इसमें मैं आपको देखिए भैया on करो जरा ये तो मैं ये हाथ में ले सकता हूँ ये तो बहुत सरल सी बात है ये परिभाशा है let us understand that जराँ next value added tax सरकार की definition क्या है सरकार की definition ये है draft में ये definition उन्होंने दिया है value added tax is multi stage tax levied on value added at different stages of production and distribution of a commodity ध्यान से पढ़का इसको of a commodity or service or any adventure in the nature of service with or without motive of earning profit with or without motive of earning profit आप कोई भी service करें कोई भी काम करें आप उसमें से profit बनाएं या ना बनाएं सीधी सीधी बात है आप बंदिर चलाते हैं non-profit business है लेकिन ये वैट की परिभाशा में है मारा जी आप बैठना चाहेंगे इदर आप इदर आएंगे देखने के लिए तो जो business आप करते थे business की अभी तक हमारे या definition थी ऐसा कोई काम जो पैसे कमाने के लिए किया जाएं वो business है और ऐसा कोई काम जो बिना पैसे के किया जाएं वो service है सेवा और व्यापार में फरक था अब सरकार ने क्या कर दिया सेवा को व्यापार बना दिया सबसे जादा विरोध होने की जरूरत है इसी definition पर कि तुमारी हिम्मत कैसे हुई हिंदुस्तान की non-profit organizations माने मंदिरों के सारे trust मठों के सारे trust उसको भी तुमने इसमें डापने और ये बात जब मैंने महारत जी कही ऐसे सांसदों को कही जो थोड़े धर्म प्रेमी है जो थोड़े जीम्दया प्रेमी है जो कभी-कभी आप जैसे संदों की प्रवचन सुनने आते हैं दिल में कही कही कोई दीपक जता रहता है उन्होंने कहा रैजी भाई सच में हमको मालूब नहीं ये हो गया सच में हमको मालूब नहीं यह हो गया मैंने का आप संसत में गए हैं हमने आपको संसत में इसलिए बेजा है आप वहाँ बैठे हैं बहस करें चर्चा करें वो कहते हैं हमको सरकार ने ड्राफ्ट ही नहीं दिया चर्चा क्या करें मैंने गाँ तुमने चिलाया क्यों नहीं संसत में जितना तुम राबडी देवी लालू यादव के लिए चिलाते हो और जितना मुलाहिम सीम और मायावती के लिए चिलाते हो तुमको इस पर चिलाना चाहिए था कि सरकार ग्राफ नहीं दे रही है और इतना हला मचाना चाहिए था कि सरकार ग्राफ देटी और समय से पहिए देटी और तुम उसमें ये लेख लेते और इसको संसत में बहस करते या विधान समाव बहस करते और इसको निकल बाते यह बहस नहीं हुआ, निकाला नहीं गया, इसलिए टैक्स में यह आ गया, अब इस डेफिनेशन से आप समझ दीजे, कोई भी मंदिर, कोई भी मठ, कोई भी संसा, जो नूबले लगणे व्यत्तियों के लिए काम करें, जीन दया के लिए काम करें, कुछ भी करें, और सभी वै के सारे एकाउंट्स चेक कर सकता है, और आपने अगर एकाउंट में कुछ खर्चा दिखाया हुआ है, कि हमने तो इतना पैसा खर्च किया, कभू तरों को दाना डालने के लिए, तो आपके उपर क्वेशन कर सकता है, अब आपको उसका जवाब देना पड़ेगा, और कन्मिन्स होने में क्या-क्या लगता है, वो आप समझाते हैं, किसी भी टेक्स कमिशनर को कन्मिन्स होने में क्या-क्या लगता है, वो आप तो इससे बहतर जाते हैं, मैं तो कुछ दंदा व्याबार नहीं करता हूँ, जो लोग दंदा व्याबार करते हैं, वो मुझे बतात कि राजी भाई टेक्स कमिश्वाइब को कन्विंस करना आप समझ लो दुनिया का सबसे मुश्विक्राइब उसको पैसा लगता है कन्विंस होने के लिए भूस लखती रिश्वत लखती तो उतनी बात नहीं उसके आगे उसके आगे अगर उसकी नजर आपकी कार पे पढ़ गई और आपकी कार बहुत अच्छी है तो कन्विंस करने के लिए वो देनी पढ़ सके है उसकी नजर आपके किसी फ्लैट पे पढ़ गई और उसको फ्लैट आपका पसंद आ गया तो फ्लैट उसके नाप करना पढ़ सकता उसकी नजर आपकी किसी भी चीज पर पढ़ गई, कंविंस करना पढ़ेगा, हगारे बहुत अच्छे अजीज दोस्ते हैं कि आप अपने में बिस्टिस करते हैं, हजार करूर से जारा का उनका टर्नोबर है, वो कहते हैं राजी भाई, कमिशनर को कंविंस करने के लिए डांस बार लगता है, और डांस बार से भी ज्यादा लड़की लगती है, रात को देनी परती है, दानों के साथ, तब कमिशनर कंविंस होता है, तब जाके आपको दया प्रेंट करोना के तहत को छमा कर सकता है, नहीं तो आपको रगड के लग सकता है, तो ये डेफिनेशन इतनी खतरनाग है, इसका जो अंतिल बाक्य है, कमोडिटी और सर्विसेज, और एनी एडवेंचर इन नेचर और सर्विस, विद और विदाउट मोटिफ ओफर्मिक प्रॉफिट, ये सभी अब वेट में आगे, नेक्स्ट, अभी ये एक सिंपल सा चार्ट बनाया है समझने के लि कुछ वस्तू है, जिन पर डेक्स नहीं है, बाकी सभी वस्तू वाँपर टेक्स है, और वो टेक्स की दर कैसी है, कुछ वस्तू हैं आइसी है जिन पर एक टका टेक्स है, बेट, 1% सोना, चानी, सोवे चानी के गहने, हीरे, जमारा, बेश्वित्ती, पत्थन, पार्लिस, इन सभी पर एक टका वैट है, उसके बाद कुछ वस्तुवें ऐसी हैं जिन पर चार टका वैस्ट है, चार टका 4%, फिर कुछ वस्तुवें हैं जिन पर साड़े बारा परसेंट है, कुछ सब्सक्त को एग इस won pedfits ऑर कुछ बस्त हुएं हूं जने पर चौप पर सैंट Oh ein तैटि फोर ऍने क्या स्वाइफ में जितनी मोक खुर्ण स्पिरिक है फोकदर इस्प्रिक में डीजल पैट्रोज केरोसिन और जो गैस आप इस्सेमाल करते हैं गाड़ी चलाने में ये सभी और इन से निकलने वाले बाई प्रोड़क्ट्स उसकी पूरी एक सूची है 20-22 प्रोड़क्ट है उसमें 34 परसेंट तो एक परसेंट वाला तो हीरा, जवारा, सोना, चांडी आदिया दे चार परसेंट में खाने पीने की बहुत सारी बस्तो है, साड़े बारा परसेंट में खाने पीने की बहुत सारी बस्तो है, 20 परसेंट में बहुत सारी अन्य बस्तो है और 34 परसेंट में 20 सबसे ज़्यादा जो टैक्स में बस्तु हैं, 2.5% में उससे कुछ कम 4% में और सबसे कम 1% तीन जिन बस्तुओं पर वैट नहीं है, भारत जी वो जला सोनें सबसे ज़्यादा वैट-फ्री बस्तु है, दारू शराप शराप पर वैट नहीं है शराव को टेक्स-free किया हैCloud मैंने एक उड़ारी मो पूछा कि भाई तुमने यह शराव को tax-free कैसे कर दिया буд पर वैट है चाज़च पर वैट है दही पर पैठ करने ही शराब में पूछा और वो बुढ़ारी मंतुरी इसका है मैंने पूछा भाई दारों को कैसे वैट प्री किया तो उसने का आपको भाई की नहीं वालत की जितने भी सांसन है सब के पास दारों के कार्ट है जितने भी आमदार हैं आमदार मनें MLA और खासदार मनें MPs ज्यादातर MPs और MLA's दारों के धंदे में हैं कि अगर नाम सुनना चाहें विजय पालिया कि जानते हां वाज़ा से खासदार है दारों का सबसे बड़ा उच्पादव है कि शिचर और उसकी पूरी पार्टी है जंदा पार्टी जो दारों के पैसे से चलती है और यह वहीं जंदा पार्टी है महराची जो मुरारजी देशाई के जमाने में बली वो जंदा पार्टी के प्रधानमंत्री के रूप मुराजी देशाई आये और उनकी ताकत से उन्होंने गुजरात में दारों बंदी कराई थी थोड़े दिन अगर रह जाते तो भारत में दारू बंदी करने वाने थे लेकिन उसके पहले उनको गिरा दिया तो जो जन्ता पार्टी बनी दारू का विरोध करने के लिए आज उस जन्ता पार्टी का प्रेसिडेंट दारू का सबसे बड़ा धन्रिवाज है उसकी पूरा पाप्षादारू से चलता हुआ तो अनुनने का जब दिजय मालिया जैसे खासतार है तो दारू के वैट कैसे आ सकता है इसलिए वैट फ्री शराब जो है नो वैट फ्री उसके बाद दूसरी वस्तू जिस पर वैट नहीं है वो है लौट्री सम लॉट्री बैट फ्री है लॉट्री पर कोई बैट नहीं माने सक्ट्य वाजी करो और दारू पियो दोनों टैक्स माने दोनों नहीं मरो और डूमो इसके लिए बैट फ्री है ऐसी कई-कई बस्त में है जो बैट फ्री और वाराजी नमक पर बैट है हाँ नमक पर बैट है और दारू बैट फ्री है लोटरी बैट फ्री है नमक जो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होता है मीठू जो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होता है उस पर बैट है और मुझे बहुत दुख होता है इस बात को कहते हुए अभी थोड़े दिन पहले भारत में ड्रामा होगा था, वो आपने देखाओ, सोनिया गांदी ने महात्मा गांदी के मीठू सत्याग रहका पिछो मनाया, देखाँ, सोनिया गांदी गांदी मांच में देखाँ, सावर मती राश्रम गुजराथ से शुरू होके और गांदी सम मीठ का टैक्स अठाया, वो महात्मा गांदी का मीठ सत्यागर का याद करने के लिए फिर से एक यात्रा निकाली और उसमें मीठ पर टैक्स अठाया, मुझे बहुत बुख है यह कहते हुए, कांदी जी के शरीम का हत्या नाथुरंग गॉर्ट से ने किया था, कांदी जी के पर लेड के विचार का हत्याती ही, गांदी वधी को में तो सरकार, मीठ को रहा नाथी, कि पर रहा गांदी जी के चैखे पर बैटा इक, गांदी जी की टूपी को रहे खुए, और गांधी लेकिन गांदिवादी सरकार जो इस देश में चल रही है, वो खादी पे भी वेट लगा दिया, चरके पे भी लगा दिया, टोपी पे भी लगा दिया, मीट पे भी लगा दिया, ये सब वस्तों पर चार टका वेट है, जिन पे होना चाहिए टैक्स वहाँ नहीं है, जिन पे नहीं होना चाहिए उन पर वेट है, ये जो पाँच श्रेडी बनाई हैं सरकार ने, पाँच सो प पर चार टका है उनकी सूची करीब डेड़ सो है जिन पर सारे बारे टका है उनकी सूची करीब 175 से आगे है और बची हुई पर 20 और 34 परसेंट है यह है टेक्स का रिट अब इसमें नेक्स एक निट यह स्लाइड में आपको सिर्फ इसलिए दिखाने के लिए यह लगेगा कैस पर चार परसेंट है तो चार परसेंट वेट लगने के बाद उसकी जो नेट परचेस प्राइस हो जाएगी वह 104 रूपय ठीक है इसमें टेक्स कितना है चार रूपय अब यही वस्तू को अगर देड़ सो रूपय में बेच दिया जाए आपने खरीदा 104 रूपय वस्तू की कीमत है 100 रूपय अब वह वस्तू को आप बेचते हैं 1500 रूपय में ठीक है तो टेक्स कैलिकुलेशन उसके हिसाब से और जो टेक्स पेबल है वो नीचे फिर सेट अफ जो अलरेड़ी पेड आपने कर दिया है वो नीचे फिर नेट टेक एक चार्ट के बादियम से यह समझाए और इसमें 4-5 वस्तू में लिया है एक वस्तू ले लिया 200 रूपय का है 8% है दूसरा ले लिया 300 रूपय का है 12% है ऐसे करके यह समझा है यह कोई खास बात नहीं है आप सब जानते हैं अब इसको एक दूसरे तरह से समझाए आपकी मान लीजे पर्चेस ऑफदा मंथ मोटी एक लाख रूपय एक महीने में आपने एक लाख रूपय का खरीदी किया उसी महीने में आपने जो टैक्स पे किया पर्चेस पर 4% अगर मान लीजे दर है तो चार अजार रूपय ठीक फिर अगर आपने सेल किया उसी का देरड़ लाख रूपय तो फिर देरलख रूपय पर टैक्स और जो देरलख पर आपने टैक्स दिया और एक लाख पर शुरू में दिया अब उसको गेटाया जाेगा तो जो निकलेगा वो नैट बैट आपको पे लेगाई नेक्स्ट अब जो वैट आया है उससे परिवर्तन क्या क्या किया इनों में बहुत सारे जो टेक्स कानून हटाने की ज़रूरत थी वो नहीं हटा और जो फालतू के थे उनको हटा दिया मेजर चेंजिस अभी हमारे यहां क्या था सेल्स टेक्स था तो वह वन पॉइंट टेक्स अभी वैट लाके मल्टिपॉल पॉइंट टेक्स करते हैं सबसे वाज़ा कोई टेक्स आप एक बार दे दें वो सरल है या बार बार वरेंगे वो सरल एक बार भरेंगे तो सरकार कितना बड़ा जूप बोल रही है कि बैट आने के बाद सरलता बढ़ेगी सरलता नहीं कठिंता बढ़ेगी फिर उसके बार reduced number of rate slabs leading to reduced number of classification disputes यह सरकार कहती है यह मैं नहीं मानता सरकार के ड्राफ्ट में कैसे कहा हुआ फुल सेट ओफ एस अगेंस सेट ओफ with retention ranging from 4.5% to 5.5% shift from audit assessment to self-assessment इसका इतना बड़ा जूट है यह sentence सरकार कह रही है कि self-assessment का पूरा है तो आपने अधिकारियों को क्यों बिठा दिया हो अगर self-assessment ही है हमने जो कह दिया वो आप माल लो फिर अधिकारी क्यों उसको cross-check करें क्यों उसको verify करें क्यों cross verify करें इसका माली यह है कि जूट बोलके आपको फसाना है यूरोप में जहां भी self-assessment में है वेट वहाँ अधिकारी कुछ नहीं पूछ सकता आपसे आपने डिक्लेयर किया इतना tax बंता है बात कतम हो गई उसके बाद कोई आपसे comma-fullist को बात नहीं करेगा इबन ये गल्फ countries है ना छोटे-छोटे संयुकतर अब अमीराद कुबैद बहरीन ओमार इन देशों में भी व्यापारी जो कह दिया बात कतम हो गई कोई अधिकारी आपसे नहीं आके पूछेगा आपने सही कहा या जूट कहा माना वहाँ ये जाता है कि व्यापारी जो कह रहा है वो सच्छी ही है क्योंकि वो देश का नागरिक है हमारे इसका ठीक उल्टा है हमारे यह माना जाता है कि व्यापारी सब जूट है चोर है, बेईमान है डकैथ है इसलिए अधिकारी को उसके ऊपर बिठा दिया जो इमांदार है, करतब बिनिष्ट है सक्तिमिष्ट है, जो बहा हराम को है ये जो अधिकारी वर्ग को सरकार ईवाल और करता मिनिस्ट बताती है वो अधिकारी वर्ग की असलियत अभी आपने देखी होगी थोड़े दिन पहले हमने टीवी चैनल पर एक सीरियल देखा घूस महल उसका नाम घूस महल और वो दिखाया आज तक टीवी चैनल उसमें एक बात उन्होंने बताई कि दिल्ली का सेल्स टेक्स कमिशनर डिपार्टमेंट में कैसे भूस ली जाती है और दी जाती है वो मैंने देखा दिल्ली का सेल्स टेक्स डिपार्टमेंट महरत जी जिसका नाम अभी वैट डिपार्टमेंट हो गया है उसका office जहां पर है उसके ठीक उपर vigilance commissioner का office है vigilance commissioner का काम है भूस खोरों को पकड़ना ब्रश्णाचारी को पकड़ना उसके नीचे sales tax commissioner का office है जहां भयंकर भूस खोरी चलती है और मैंने मेरी आखों से देखा 83 अधिकारी 83 officers को हाथ से पैसा लेते हुए रिश्वत लेते हुए भूस लेते हैं और अपने खीसे में रखते हैं लिया खीसे में रखता लिया खीसे में और उसने बहुत इंट्रस्टिंग तरीके से दिखाए सबेरे वह अधिकारी आते हैं 9 बज़े office में सबका खीसा खाली होता है कुछ नहीं होता है पाकेट भी नहीं होता है खाली खीसा और थोड़ा कुछ दो पांच रूपया हो तो काउंटर पर रख देते हैं जाते हैं वह ले लेते हैं अंदर office में घुषते हैं तो खीसा खाली होता सब फिर दिन भर भूस खोरी करते हैं रिश्वत लेते हैं घूस लेते हैं पैसा बनाते हैं और इस इस चीज़ के लिए घूस लेते हैं आप सी फॉर्म मांगने गए पांच सो रुपय घूस दो लैँ इस मेंच पर है यहां से आगे लेकर जानी है? 5000 रुपए आगे से और आगे ले जानी है, 10000 रूपए वहां से कमिश्नर के पास जानी है 30000 सभी बिटsk्स वह उत्रासी अधिकारी दिन भर घूस कोनी करते हैं, शाम को वो इकठे होते हैं पाँच बजे और सारा खीसे का पैसा निकाल के काउंट करते हैं, कितना इकठा हुला, फिर उसको कमिशनर से लेकर और नीचे कारकून तक डिस्ट्रिब्यूट किया लगता है, भारत में सबसे इम भूस लिया, अपना निकाल के रखा, फिर उसको काउंट किया, फिर अधिकारी के हिसाब से रिडिस्ट्रिब्यूट है, यह अपने हुग्यारी आंकों से देखा है, और यह भारत की रासधानी के सेल सेक्स कमिश्वर के आफिस में हो सकता है, तो छोटे-छोटे गाउं में क्या होता होगा सोच को, ऐसे घूस भोर, हराम भोर व्यापारियों को सरकार बिठाती है, यह कहकर कि यह कर्तव निष्ट है, सत्य निष्ट है, देश की सेवा कर रहे हैं, इसलिए उनके उपर लगाम अंकुष नहीं है, अंकुष उनके उपर है व्यापारियों के हो, यह ज लेट को सभर्दन कर रहे हैं जो मुझको एकी तरफ देते हैं सलफ असेस्मेंट हो गया मैंने गया तुम्हारी की क्या निकार आया जड़ा ये बताओ सलफ असेस्मेंट किये हुए को भी income को सुर्य वेट कमिशनर रिजेक्ट कर सकता है अपने नए तरीके से उसकी जाच करा सकता है तुम्हारे self assessment का मतलब क्या फिर उसके बाद evolution of turnover tax, surcharge and purchase tax ये state level पे state level पे ये team turnover tax, surcharge and purchase tax ये खत्म किया है और महाराष्ट में merger of work contract tax act, right to use act with bad के साथ पर्च कर दिया है, इतना हुआ है, जो measure है मैंने आप से कहा, CST खतम नहीं हुआ service tax खतम नहीं किया, professional tax खतम नहीं किया road tax खतम नहीं किया, toll tax खतम नहीं किया, opt-roll पर कर खतम नहीं किया जो करना चाहिए और नहीं किया फाल तो कम किया, next next हाँ अब ये वैट के benefit सरकार बता रहे है, क्या-क्या सुइदाए होने वाली है, क्या-क्या आपको lab होने वाला है उसमें एक lab को बताते हैं, आपको जो है न, refund मिलेगा, set-off मिलेगा, एक lab दूसरा वो बताते हैं कि ये जो state level पे turnover tax, surcharge, आदी-आदी थे ये हट जाएगा, फिर कहते हैं, overall tax burden, rationalize होगा, तारकिक होगा, price will journal fall, सरकार कह रहे हैं, मैं एक महिने का study किया है, अभी, एक महिना मैंने जब से बैट आया, लगबग एक महिने बाद, किस-किस वस्तू की कीमतें बढ़ी हैं, जो भी बस्तू पर बैट आया है, तो सरकार का ये इतना बड़ा जूट है कि कीमतें कम होगी, कोई कीमत कम नहीं होगी, सभी बस्तू की कीमतें बढ़ी, और कुछ बस्तू की कीमतें तो इतनी बढ़ी हैं कि कोई सोच नहीं सकता, जैसे, किसान के काम आ जैसे किसान के काम आता है थ्रेशर, जिससे अनाज के काम थे त्रेशर के एक एक अंग पर वैट लिए उसका नट, बोल्ड, पंखा-वंखा सब वैट लिए उसकी कीमत बढ़े, पैर्किस तका कीमत पढ़े, सब किसान बॉट लाते, मुझे पूछते हैं ये कीमत इतनी बड तो कीमतें बढ़ रही हैं कम नहीं हो रही है और यह जूट सरकार लगातार और यह तो सबसे बड़ा चूस है सरकार को जास्ती से जास्ती टैक्स मिलेगा सरकार की आमंद नहीं बढ़ेगी यही सच है बाकी यह सब जूट अभी दिखाता हूं कैसे जूट है प्रच्चर वेट इनिडिया कैसा इस्क्रच्चर है कि अभी हमारे जो रहा है वो सेन 會 नहीं आ रहा ध्यान रखना इसमाथ मैंने आपको थोड़ी दिर पेले बादद दुनिया के सब देशों में से रखनार है में त्राइट सक्राइच्ट कर्पूरेट इतने सब के सांत HAIR और सरकार नेक्स्ट हाँ यह मैं आपको बता दिया है इसलिए आप इसमें जादा धियान देने की जुनी में बता है एक शुडूल ए है जिसमें टैक्स फ्री विट्ट से सब कर सा शुडूल भी है जिसमें एक परसंट टैक्स वाले है Schedule C है 4% X है Schedule D है 20% है यह Schedule E है जिसमें 34% तक वैट है Motor Spirits जो मैंने आपसे थोड़ देख लेका एक Schedule F है जिसमें Other Boats है जो इन में से किसी में नहीं है और अगले साल से एक नया Schedule आने वाला है जिसमें 2000 और वस्तुएं है फिर एक नया Schedule आएगा 8000 और वस्तुएं है टोटल साड़े 10,000 वस्तुएं पर वैट होगा 2000 साथ में यह सरकार का Announcement है Next Rate है जो मैं आपको पहले ही बता दिया 1% है, 4% है, 12.5% है उसके बाद 20% 34% CST is still applicable सरकार में एक बाइदा किया है मैं बरोजा नहीं करता क्योंकि 1960 में वाइदा किया था CST अटाइंगे अभी एक वाइदा किया है कि हम CST आधा करेंगे फिर उसके अगले साल आधा करके फिर पूरा कतम करेंगे बरोजा नहीं क्योंकि शराबी आत्मी जो होता है ना उसका बरोजा नहीं होता नेक्स फिर अब देखिए ये तो बहुत ख़गर ना कि बैया इसके एक पहले वाला चुपिए भाजी बेचने वाले का दंदा पांच लाग से कम है पानी पूरी बेचने वाले का दंदा पांच लाग से कम है पान पट्टी चलाने वाले का दंदा पांच लाग से कम है चाय ब जो पुदिंगे अब को रिजेस्टेशं परुप से भी एक रिजेस्ट इसे कर ऑब क्यों कराना है इसलिए कि अगले समय में उन पे भी वेट लगाना है कारण क्या है इसमें बहुत ही खतरनाक प्रोवीजन है प्रोवीजन ये है कि सरकात जिस दिन चाहे उसका अधिकारी वेट कमिशनर टेक्स की रेट को उलट पलट कर सकता है जिस दिन चाहे एक सिंगल नोटिफिकेशन से उसको कानून बनाने की नई दरकार नहीं है जरूरत नहीं है असेंबली में जाने की जरूरत नहीं है संसत से पास कराने की जरूरत नहीं है फिर कहेगा जी दस हजार से उपर का दिंदा करने वालों को सब को बैट पे करने हैं फिर हजार रुपएं तक भी आ जाएंगे माने सरकार तो पिलकुल नंगी भूकी है जहां से भी मिले खीचना है चूसना है हर आदम में आपसे इसलिए रेजिस्ट्रेशन कमपल सरी कर रहे हैं अब ये रेजिस्ट्रेशन नहीं किया तो तो फिर क्या तो आपने कानून का उल्लंगत किया ऐसा माना जाएगा और उस पर दंड कितना उसके प्रोवीजन क्या है तो अगर रेजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आपको कम से कम 2000 रुपई दंड कोई राज्य में 2000 है कोई राज्य में 1000 है 1000 से कम कहीं नहीं है 2000 से जादा कहीं नहीं है तो कम से कम 1000 से 2000 रुपई के बीच में दंड और जितने दिन registration नहीं करेंगे उतने दिन प्रति दिन के हिसाब से और दंड कोई राज्य दो सो रुपए प्रति दिप कोई सो रुपए प्रति दिप ऐसे ऐसे दंड और अगर दंड नहीं भरा तो मान दो आपने रेजिस्ट्रेशन भी नहीं किया पेनल्टी लगा वो भी नहीं भरा तब तब वेट कमिशनर आपको एक साल के लिए जेल भेज देगा ये उसको अधिकार है और जेल भेजने के लिए भी जो टर्म इस्तेमाल किया गया है रिग्रस इंप्रिजम्टमेंट रिग्रस इंप्रिजम्टमेंटे में शश्रम कारवास आपको मैं एक सालब भावस में आपको तुरां समझ में आए है बारत देश के क्रातिमीर विनायक दामुदर सावर करको रिग्रस इंप्रिजन्मेंट हुआ था तो क्या था? उनको जेल के अंदर चक्की चलानी पड़ती थी जेल के अंदर वो जो बेल वाला कोलू होता है ना उसमें बेल को निकाल के उनको लगाया जाता था और कोलू चलाना पड़ता था ये तो रिग्रस इंप्रिजन्मेंट होता है अगर आप में रीजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो रिग्रस इंप्रिजन्मेंट एक साल के लिए इतना बड़ा crime और मान लो एक साल का rigorous imprisonment होने वाला है आपको माहिती है कलपना को और आप भाग गए absconded हो गए तो तो आपकी पत्नी को जो पत्नी आपकी उसको imprisonment कर सकता है एक साल के नहीं है दुनिया के किसी कानून में नहीं है बारत में भी सबसे खराब कानून है न IPC 302 मरडर आप ने अगर किसी का मरडर किया है IPC 302 का केस बनता है उस केस में भी जिसने मरडर किया है उसी को जेल होती है उसकी पत्नी को कोई चूब भी नहीं सकता लेकिन इसमें अगर रजिस्ट्रेशन नहीं कराया जेल चलो एक साल की और ये बात जब मैंने कहीं सारे मंत्रियों के साथ ने लाई तो एक ही जवाद दिया हमने पढ़ा नहीं इसको कानून पढ़ा नहीं है और कहते हैं हम इसका संशोधन करें के बाद में पहले स अगर तुमने पढ़ाने तो कानून क्यों लगाया इतनी जंदी क्या थी अमेरिका डब्र टीओ साइन करने के बाद भी बैट नहीं लाया तो तुम को क्या गरज पढ़िया लाने की तुम जगड़ा कर सकते हो डब्लू टीओ में क्या अम लाएगा तो हम लाईगे नहीं ल दो जाओ। तो विचारे लिए छोटे-छोटे खौन चलाने वाले पानी पूरी बेचने वाले चाय की वपड़ी चलानी वाले पांपट्टी का धंदा करने वाले इनका क्या होने वाला है sound और द्ता स्जार की और स्पारीशन दिखाऊ लाओ 20,000 उपर, 50,000 उपर, एक लाख उपर, तो इससे क्या होगा, ट्रांसपरेंसी बढ़ रही है, हाँ, बढ़ रही है, कैसे, पहले वो चुपचाप लेता था, अब सीधे डखेती डालेगा, इसकी ट्रांसपरेंसी बढ़ रही है, पहले जो चोर थे न, उस अब डखेत हो सीधे बुंडागर्दी करके आपकी जेब से निकालेगे कैसे, और ये चो छोटे-छोटे बिचारे धंदे करने वाले हैं, ये इतने गरीब भोले-वाले मासूम होते हैं, कोई भी इनको हड़का लेता, पुलिस वाले तो आप देखते न, कैसे हफता बसूली करते हैं, नहीं तो जेविचल, नहीं तो तुमारा सामान जबती करता हैं, ये सब भराम पूरे अब शुरूबों की इस देश, छे वाइने के बाद, नमंबर दिसम्बर से ये सब आपको अपनी आपों के सामने दिखाई देगा हुआ हैं, रेजिस्ट्रेशन कंपल सरी होना बहुती खतरनाक प्रोविजन एक उसमें डाल दिया है, और इससे भी जादा एक खतरनाक प्रोविजन, नेक्स्ट, वो आगे आएगा, मैं अभी बता देता हूँ, वो प्रोविजन क्या है, कि आप अगर पाँच लाग रुपई से कम का धंदा करते हैं, तो आपको टेक्स तो नही पेना, लेकिन आपको रिटर्न फाइल करना कमपल सरी है, वेट रिटर्न फाइल करना कमपल सरी है, वेट रिटर्न फाइल करना कमपल सरी है, माने हर भाजी बेचने वाले को, चाय का धंदा करने वाले को रिटर्न फाइल करना है, अभी रिटर्न क्या होता है, पुछो आप उससे सड़क पे अगर कोई व्यक्ति आपको बता दे पानी पूरी बेचने वादा कि तुमको अगले छे महीने के बाद वैट रिटर्ट फाइल करना हाईती है तो कहेंगा यह क्या हो दार वैट रिटर्ट है मैंने एक आफिसर को पूछा रिटर्ट कैसे फाइल करेगा वो तो मुटा चाहती है वो तो कभी